pyaj की कीमतों में गिरावट से pyaj किसान परेशान हैं, क्योंकि pyaj का भाव मंडियों में एक रुपये किलो तक मिला था। इस कारण महाराष्ट्र के pyaj उत्पादक किसानों की मुश्किलें बढ़ गई थी। अब कुछ इसी अंदाज में लहसुन भी आगे बढ़ता दिखाई दे रहा है। मसलन इन दिनों मंडियों में pyaj की तरह ही लहसुन बदहाल दिखाई दे रहा है, जिसमें किसानों को पाँच रुपये किलो तक लहसुन का भाव मंडियों में मिल रहा है। इस वजह से किसानों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। लहसुन की इस बदहाली की वजह बम्पर उत्पादन है। असल में इस बार मध्य प्रदेश, राजस्थान और महाराष्ट्र में लहसुन की बम्पर पैदावार हुई है और इसका असर लहसुन के दामों पर पड़ा है, जिससे अप्रत्याशित गिरावट देखने को मिली है। मंडियों में व्यापारियों का कहना है कि बीते तीन दशकों में उन्होंने भी लहसुन की यह बदहाली यानी इतने कम दाम नहीं देखे। वहीं आजादपुर मंडी में पाँच से तीस रुपए किलो तक लहसुन बिक रहा है। मंडी में लहसुन का दाम यह तब है जब लहसुन किसान की खेत से परिवहन होकर कई सौ किलोमीटर की यात्रा कर मंडी पहुँच रहा है। इस वजह से कई किसान अपनी फसल पानी में ही बहा रहे हैं और दिल्ली में अधिकतर लहसुन मध्य प्रदेश और राजस्थान से आता है। व्यापारियों की माने तो आजादपुर मंडी में अभी भी लहसुन का भाव पाँच रुपए से लेकर तीस रुपए किलो तक है। उनका कहना है कि मंडी में लहसुन का काम करते हुए उन्हें तीस साल से ज़्यादा समय हो चुका है, लेकिन उन्होंने लहसुन के दाम कभी इतने कम नहीं देखे। मंडी में प्रतिदिन दस से बारह गाड़ियाँ दिल्ली में देखने को मिल रही हैं। दरअसल इन दिनों श्राद्ध का समय भी चल रहा है, जिस वजह से लहसुन की मांग कम बनी हुई है, लेकिन आने वाले महीनों में भी लहसुन के दामों में तेजी आने के आसार फिलहाल नहीं हैं। असल में ठंड के समय लहसुन के दामों में तेजी आती है, लेकिन इससे पहले ही लहसुन के दाम बहुत नीचे चल रहे हैं। वहीं फरवरी में नई फसल आ जाएगी, इससे पुराने लहसुन की मांग कम हो जाएगी। तो माना यह जा रहा है कि लहसुन की कीमतों में फिलहाल कहीं कोई तेजी बनती दिखाई नहीं दे रही। Bureau report, market times TV.